मैं Rose Oraon, assistant professor, department of history, Ramgarh college, Ramgarh, Vinoba Bhave university से बीए Semester II के syllabus core four history of modern Europe chapter five के अंतर्गत प्रश्न 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति के कारणों का विश्लेषण करें पर जानकारी दे रही हूँ। रूस में 1917 ईस्वी की समाजवादी क्रांति हुई, जो कि यूरोप के इतिहास की ही नहीं अपितु विश्व इतिहास की महत्वपूर्ण घटना थी। 1917 की रूस की क्रांति रूस की पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था, किसानों और मजदूरों की विपन्नता, निरंकुश शासन के अत्याचार, रूस में जनविद्रोह की परंपरा तथा सरकार में मजदूरों की स्थिति में सुधार लाने की इच्छा के अभाव का सम्मिलित परिणाम था। इसने रूस को ही नहीं अपितु विश्व के समस्त देशों को प्रभावित किया। इस क्रांति के फलस्वरूप एक नई सामाजिक व्यवस्था का आदर्श उपस्थित हुआ और विश्व में मजदूरों की सत्ता सर्वप्रथम स्वीकृत हुई। संसार में एक नई विचारधारा, जिसे साम्यवाद कहते हैं, का प्रारंभ हुआ। साम्यवाद एक नए समाज, एक नई सभ्यता एवं एक नई संस्कृति का संदेश लेकर संसार के सामने उपस्थित हुआ। 1917 ईस्वी में रूस की दो क्रांतियां हुई। एक मार्च की क्रांति कही जाती है, जिसका स्वरूप राजनीतिक था, और दूसरी नवंबर की क्रांति, जिसका स्वरूप सामाजिक दौर का था। अब हम चर्चा करते हैं रूसी क्रांति होने के पीछे क्या कारण थे। कोई भी क्रांति किसी एक कारण से नहीं होती और ना ही क्रांति अकस्मात होती है, बल्कि इसके पीछे अनेक कारण होते हैं और बहुत पहले से ही इसकी पृष्ठभूमि तैयार होती रहती है। रूस में भी वस्तुतः क्रांति के लक्षण 1905 से ही दृष्टिगोचर हो रहे थे, किंतु जारशाही की निरंकुशता उन्हें दबाने में सफल रही। जहां एक ओर जार निकोलस ने प्रारंभ में शासन संबंधी सुधारों की घोषणा की और ड्यूमा की स्थापना का वचन देकर स्थिति को काबू में रखा, वहीं बाद में प्रतिक्रियावादी शासन लागू कर जनता को क्रोधित कर दिया। समय आने पर यह क्रोध 1917 ईस्वी की महान क्रांति के रूप में प्रकट हुआ, जिसने रूस ही नहीं संपूर्ण विश्व को अपनी ज्वाला से प्रभावित किया। अब क्रांति के पीछे के कारणों की चर्चा करते हैं। सबसे पहले जार की निरंकुशता के बारे में जानकारी देते हैं। रूस का अंतिम सम्राट जार निकोलस द्वितीय, जिसके शासनकाल में क्रांति हुई, एक अयोग्य तथा चरित्रहीन व्यक्ति था। उसमें राजनीतिक सूझबूझ की कमी थी और व्यक्ति की योग्यता तथा परिस्थिति की गंभीरता समझने की क्षमता नहीं थी।
वह खुद को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि समझता था और स्वभाव से सुधार विरोधी था। राज्य की संपूर्ण शक्ति उसके हाथ में थी और वह स्वयं अपनी पत्नी जरीना के हाथों का कठपुतला था। जरीना संकीर्ण विचारों वाली, अहंकारी तथा प्रतिक्रियावादी थी और रासपुटीन नामक अंधविश्वासी भ्रष्ट पादरी के प्रभाव में थी। राष्ट्रपुतीन जो चाहता जरीना के द्वारा जार से करवा लेता। राष्ट्रपुतीन ने अपने व्यापक प्रभाव का लाभ उठाकर प्रशासन में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। उच्च पदाधिकारियों की नियुक्ति एवं उन्हें पद से विमुक्ति राष्ट्रपुतीन के हाथ में आश्रित हो गई। इससे प्रशासन में बड़ी गड़बड़ी फैल गई। इन सब कारणों से राज दरबार में राष्ट्रपुटीन के विरोध में एक दल बन गया और फलस्वरूप दिसंबर 1916 में राष्ट्रपुटीन की हत्या कर दी गई। जार इससे अत्यंत दुखी हुआ। उसने हत्यारों का पता लगाने का आदेश दिया, जिससे संपूर्ण दरबारी भी उससे रुष्ट हो गए और वे भी उसके विरोधी बन गए। उसकी निरंकुशता के कारण जनता पहले से ही उसकी विरोधी बन चुकी थी। अब आगे चर्चा करते हैं रूस के कृषकों की स्थिति पर। रूस एक कृषि प्रधान देश था, परंतु कृषि प्रणाली और भूमि वितरण प्रणाली दोषपूर्ण थी। वहां की आबादी में पंद्रह करोड़ किसान थे और लगभग डेढ़ लाख जमींदार थे। किसान जमींदारों के चंगुल में बुरी तरह फंसे हुए थे। अधिकांश किसान बंधुआ मजदूर थे। खेतों के साथ उनकी भी खरीद बिक्री होती थी। यद्यपि 1861 में जार अलेक्जेंडर द्वितीय ने इस प्रथा का अंत कर दिया था, परंतु उसका परिणाम संतोषजनक नहीं हुआ था। बहुत अधिक मूल्य पर किसानों को जमीन दी गई थी और अनेक प्रकार के कर लगा दिए गए थे, जिन्हें बहुत ही सख्ती से वसूला जाता था। इस कारण बहुत से किसानों ने अपनी जमीन बेच दी और दूसरे के खेतों या नगरों में जाकर कल कारखानों में काम करने लगे। भूमि की समस्या के हल नहीं होने के कारण भुखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई। जनसंख्या के बढ़ने से भूमि छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित हो गई। खेतों की उर्वरा शक्ति कम होने से भूमि कृषि के लिए अनुपयुक्त हो गई थी। कृषि के औजार भी पुराने और अवैज्ञानिक थे। कृषि के उत्पादन में बहुत कमी हो गई थी, जिससे देश बार बार अकाल, संक्रामक रोगों का शिकार हो रहा था। सारे देश में गरीबी, भूखमरी, बीमारी व्याप्त हो गई थी। इस तरह कृषकों की स्थिति दयनीय थी। हालांकि 1906 और 1910 में कुछ भूमि संबंधी सुधार हुए, परंतु ये भूमिहीनों की समस्या को सुलझा न सके।
अब बात करते हैं मजदूरों की स्थिति पर। रूस में जारशाही और पूंजीवाद के स्वार्थ समान थे और दोनों जनहित के विरोधी थे। इस कारण दोनों में गठबंधन था। रूस में मध्यम वर्ग का अभाव था। हालाँकि उद्योगों के विकास और औद्योगिक शहरों के विकसित होने से मध्यम वर्ग का प्रादुर्भाव हुआ था, परंतु वह प्रभावशाली नहीं था। उद्योगों के विकास से अनेक बुराइयाँ भी उत्पन्न हुई थी। मजदूरों की दशा दयनीय थी। कम मजदूरी, कठोर काम, अस्वच्छ और संकीर्ण वातावरण, सुरक्षा का अभाव, ये सब मजदूरों के जीवन की विशेषताएँ थी। जब उद्योगपतियों और मजदूरों के बीच संघर्ष की स्थिति आती तो सरकार पूंजीपतियों की सहायता करती थी। फलतः मजदूरों का क्रोध न केवल पूंजीपतियों के विरुद्ध था, बल्कि सरकार के प्रति भी था, क्योंकि सरकार की सहायता से ही पूंजीपति उन पर अत्याचार करते थे। गरीबों में अशिक्षा, अज्ञानता का प्रचार था। मजदूरों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं थे। उनके पास ऐसा कोई भी साधन नहीं था जिसके माध्यम से छोटे मोटे सुधार कर अपनी स्थिति को थोड़ा बेहतर कर पाते। इस संबंध में मार्क्स का यह विचार अक्षरशः सत्य प्रतीत होता है कि मजदूरों के पास सिवा अपनी बेड़ियों को खोने के अलावा कुछ भी नहीं है। इस कथन से मजदूरों की स्थिति स्पष्ट हो जाती है। आगे चर्चा करते हैं समाज के विभिन्न वर्गों की। क्रांति के पूर्व समाज में दो वर्ग थे, कुलीन वर्ग और सर्वसाधारण वर्ग। कुलीन वर्ग विशेषाधिकारों से युक्त था। रूस की भूमि का बहुत बड़ा भाग उन्हीं के अधिकार में था। वे अपनी जागीर में मनमर्जी करते थे। बड़े बड़े कुलीन पीटर्सबर्ग के राज दरबार में रहते थे और तरह तरह के षड्यंत्रों में लगे रहते थे। उनके दुर्व्यवहार से सर्वसाधारण वर्ग बहुत परेशान था। और अब चर्चा करते हैं निम्न और मध्यम वर्ग की स्थिति पर। एक और कुलीन वर्ग अत्यंत संपन्न, शक्तिशाली एवं सारी सुख सुविधाओं से संपन्न था तो दूसरी ओर सर्वसाधारण वर्ग के लोगों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। इस वर्ग में किसान और मजदूर आते थे। अधिकांश किसान बंधुआ मजदूर थे। एक प्रकार से वे सामंतों के गुलाम जैसे थे। मजदूरों की स्थिति और भी बदतर थी। इस प्रकार निम्न वर्ग के लोगों के बीच असंतोष की भावना बढ़ती गई। रूस में औद्योगिक प्रगति तो हुई, परंतु रूस के सभी साधनों पर पूंजीपतियों का अधिकार हो गया, इसलिए मध्यम वर्ग में भी घोर असंतोष था। और अब चर्चा करते हैं अल्पसंख्यकों की असंतुष्टि पर।
विशाल रूसी साम्राज्य के अंतर्गत विभिन्न अल्पसंख्यक जातियां यहूदी, पोल्स, फिन्स आदि रहती थी। ये सभी रूसी साम्राज्य के अधीन थे और पराधीनता का अनुभव करती थी। उनकी अपनी परंपरा, संस्कृति और भाषा थी, परंतु रूस की जारशाही सरकार उन पर रूसी भाषा और संस्कृति लादकर उनका रूसीकरण करना चाहती थी। इससे साम्राज्य की अल्पसंख्यक जातियों में घोर असंतोष फैला हुआ था। यहूदी जारशाही के निर्दयतापूर्ण व्यवहार के ज्यादा शिकार थे। उन पर संगठित अत्याचार होता था और सैकड़ों यहूदियों, स्त्रियों तथा बच्चों की हत्या कर दी जाती थी। इस कारण यहूदियों में घोर असंतोष फैला हुआ था और विद्रोह होते रहते थे। अठारह ईस्वी में पोलैंड में हुए विद्रोह को जार द्वारा कुचला गया, लेकिन विद्रोह उसके बाद भी होते रहे। 1905 में जॉर्जिया, पोलैंड और बाल्टिक प्रांतों में विद्रोह हुए। इन्हें जिस तरह कुचला गया, ये सभी निरंकुश शासन के अंत करने के पक्षपाती हो गए। अब चर्चा करते हैं यूरोपीय लोकतंत्रवाद की रूसी जनता पर प्रभाव की। फ्रांसीसी क्रांति के बाद पश्चिमी यूरोप में उथल-पुथल हो रही थी। सभी देशों में राष्ट्रीयता तथा लोकतंत्रवाद की स्थापना के लिए संघर्ष चल रहा था, जिसका प्रभाव रूसी जनता पर भी पड़ा। यद्यपि जार की ओर से इस बात का पूरा प्रबंध किया गया था कि बाहर से किसी प्रकार का क्रांतिकारी विचार रूस में प्रवेश नहीं करे, परंतु यह संभव नहीं था। कठोर नियंत्रण के बावजूद पश्चिमी लोकतंत्रवाद का सिद्धांत रूसी जनता को प्रभावित करता रहा। इसका परिणाम यह हुआ कि रूस में बौद्धिक क्रांति हुई। रूस के शिक्षित लोगों और दार्शनिकों के विचारों में परिवर्तन होने लगा। पश्चिम की अनेक पुस्तकों का रूसी भाषा में अनुवाद हुआ। लोग नए ग्रंथों का अध्ययन करने लगे। उन पर नए विचारों का गहरा असर हुआ, खासकर विद्यार्थी वर्ग पर। उन्होंने अनुभव किया कि देश की दुर्दशा का सबसे बड़ा कारण जार की निरंकुशता है। वे इसकी समाप्ति की बात सोचने लगे। इसी समय रूस में अनेक ऐसे दार्शनिक तथा साहित्यकार उत्पन्न हुए जिन्होंने पाश्चात्य दार्शनिकों के प्रसिद्ध ग्रंथों का अध्ययन किया। Tolstoy, Dostoevsky, Turgenev, Maxim Gorky, Marx और बाकुनिन के विचारों ने रूसी जनता में बौद्धिक क्रांति पैदा कर दिया और रूसी जनता पर समाजवादी विचार हावी होने लगे। अब रूसी जनता निरंकुशता का अंत चाहने लगी। जार ने साम्यवादी विचारों के देश में आगमन पर प्रतिबंध लगाने का प्रयत्न किया, किंतु उसे सफलता प्राप्त नहीं हो सकी।
आगे चर्चा करते हैं समाजवाद का विकास एवं बोल्शेविक दल के प्रचार के प्रभाव पर। कृषकों की दयनीय स्थिति ने रूस में समाजवादी प्रवृत्ति के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। समाजवादी विचारों से प्रभावित होकर रूस में आंदोलन चलाया गया। आंदोलनकारियों ने अपना आंदोलन कृषकों की भूमिहीनता के विरुद्ध किया था। 1903 ईस्वी में समाजवादी लोकतंत्र बोल्शेविक और मेंशेविक दो दलों में विभक्त हो गया। प्रथम का नेतृत्व लेनिन ने किया। लेनिन सर्वहारा वर्ग का प्रभुत्व रूस में चाहता था, जबकि दूसरा दल अन्य वर्गों का सहयोग प्राप्त कर जनतंत्र का पक्षपाती था। परंतु जारशाही का अंत इन दोनों का उद्देश्य था। अब थोड़ी चर्चा करते हैं यूरोपीय लोकतंत्रों का रूस पर क्या प्रभाव पड़ा। 1914 में हुए प्रथम विश्व युद्ध में रूस इंग्लैंड तथा फ्रांस की ओर से लड़ा। इंग्लैंड और फ्रांस का युद्ध का नारा राष्ट्रीयता, स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र की रक्षा करना था। वे इसी के लिए लड़ रहे थे। उनके इस प्रचार का रूस पर गहरा प्रभाव पड़ा। रूसी जनता ने देखा कि जब रूसी सेना राष्ट्रीयता, स्वतंत्रता और लोकतंत्र के लिए लड़ रही है तो देश में निरंकुशता क्यों? अतः वह देश में लोकतंत्र की स्थापना की आकांक्षा करने लगी। और अब चर्चा करते हैं इस क्रांति के तात्कालिक कारण प्रथम विश्व युद्ध में रूस का प्रवेश एवं आर्थिक संकट की। अगस्त 1914 में प्रारंभ हुए प्रथम विश्व युद्ध में रूस ने मित्र राष्ट्रों की ओर से लड़ना स्वीकार किया। इसी समय संसद के लगभग सभी सदस्यों ने इसे स्वीकार भी किया, परंतु जार और जरीना की विवेकहीनता, युद्ध कार्य में अनावश्यक हस्तक्षेप एवं कर्तव्यहीनता ने सेना के मनोबल को गिरा दिया। सैनिक युद्ध लड़ने गए, परंतु उनके पास युद्ध सामग्री का अभाव रहा। सेना को उचित प्रशिक्षण, वस्त्र और शस्त्र नहीं मिल पा रहा था। सैनिक बगावत करने लगे और पूरे देश में असंतोष की लहर दौड़ पड़ी। इधर बाल्टिक सागर एवं काले सागर के बंद हो जाने से रूस पश्चिमी संसार से बिल्कुल अलग थलग पड़ गया। फलस्वरूप अनाज का अभाव हो गया, महंगाई बढ़ गई, कीमतें आकाश छूने लगी। क्रांति का तत्कालिक कारण खाद्य सामग्री की कमी पर जनता का असंतोष था। डबल रोटी खरीदने के लिए लोगों की लंबी कतारें लगने लगी, जिसके कारण हड़ताल और उपद्रव होने लगे। 8 मई 1917 को राजधानी पेट्रोग्राड में जनता रोटी रोटी चिल्लाती सड़कों पर निकल पड़ी।
अस्सी नब्बे हज़ार मजदूरों ने भी हड़ताल कर दी और जुलूस से जा मिले। सेना ने भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। राजधानी के सैनिक गवर्नर ने मजदूरों को काम पर लौटने की आज्ञा दे दी और सभा को निरस्त करने का हुक्म दे दिया, लेकिन मजदूर पीछे लौटने को तैयार नहीं थे। मजदूरों और सैनिकों की एक सोवियत का गठन किया गया और सैनिक तथा मजदूरों में सहयोग की योजना के अनुसार आंदोलन आगे बढ़ता गया। 12 मार्च को राजधानी पर मजदूरों और सैनिकों का कब्जा हो गया। इस प्रकार विभिन्न कारणों ने रूसी क्रांति को अंजाम दिया। आज के लेक्चर में बस इतना ही। मुझे पूरा विश्वास है कि आप अपने घरों में पूरे मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। अगले क्लास में फिर मुलाकात होगी। घर में रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।